बीपेसी मेकर के इस नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में 17 और 18 दिसंबर 2022 से सम्मंदित बिहार करेंड़ फेर्श और साथ है और राश्टर राश्टर गटनासित करेंड़ फेर्श के जितने भी परशने बनेंगे शम्मंदित सारी जानकारी आपको विस्तार प्रुबग दिया जाएगा जितने भी छात्र इसे स्रिंकला से पहली बार जुड़े हैं आप सभी छात्रों को बदा दूँ इसे स्रिंकला के सारे वीडियो पीडियो नोट्स आदी आपके बिहार के सभी परद्योगी परिक्षाओं की दरिश्टिकों से अती महतपूर्ण है ये सारे नोट्स पीडियो आपको बीपेसी मेकर एप पर उपलब्द कराएगा है आप वहां से तमाम पीडियो फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं दियान रखे हमारे जितने भी इस्टेडि मेटरियल और शाथ साथ जो हमारा ओनलाइन टेश्ट सेरी जबी हाल ही में अर्श्ट पीडियो परिक्षा के लिए लॉंच होआ है जो आपका एक्जाम प्रस्तावित है 12 फरवरी 2023 को यह सभी आप वहां से एकसेस कर सकते हैं इससे टेश्ट सेरीच की बात करने तो यह 42 दिनों का टेश्ट सेरीच प्लान है इसकी complete जानकारी मैं आपको इस वीडियो के अंत में दोंगा आप इसे कैसे जोईन करेंगे इस पूरे वीडियो को आपको ध्यान पुरवग देखना है अब यहाँ पर हम आच गए हैं पिछले वीडियो के प्रश्ण पे यह प्रश्ण आपसे पिछले वीडियो में पूछा गया था तो यह प्रश्ण था कि निमलेकित में से किने हाल ही में वारते ओलंपिक शंग की पहली महला अध्यक्ष बनाय गया है या फिर न्यूक्त किया गया है इस प्रश्णी का हमारा राइट अंसर होगा अप्सन नंबर बी यानि की पी टी उसा ध्यान रखें जो भी प्रश्णी आप लोगों से पूछे आते हैं आप लोग से कमेंट बॉ प्रश्णी पे तो हमारा आज का पहला प्रश्णी की बैंगलोरो में दिसंबर 2022 में यानि की इसी महने 2022 में जिते 60 में नेशनल रोलर स्केटिंग चिंपेंशिप में बिहार की प्रतिभावान खिलाडी शावनी चौहान ने कौन सा पदक जीता है बिहार करेंट फेल्स के द अपसर नमबर सी यहाँ पर इस प्रश्णी का राइट आंसर हो जाएगा अब आपको यहाँ पर इसकी विश्तित जान कर देदों कि बैंगलोरो करनाटक में आजित 60 में नेशनल रोलर स्केटिंग चेंपेंशिप में बिहार की प्रतिभान खिलाडे सानवी चौहान ने स्वर्ण पदक इन्होंने अपने नाम किया है उन्होंने महज 9-11 वर्स उम्र के वर्ग में या फिर इसे ग्रूप में या स्वर्ण पदक हासिल किया है और इसके साथ ही बिहार को स्केटिंग में पहला स्वर्ण पदक मिला है और इसे प्रतियुक्ता की बात करें जो इसका CBSE National Games 2019 में रज़त पदक हासिल किया था या फिर प्राप्त किया था यह यहां से नोट कर लिजेगा साथ यहां पर बिहार से समन्दित खेल से जुड़े वे एक और प्रशन को हमने सामिल किया है मुझे लगता है कि यह प्रशन आपके एकजाम में निश्वित तोर पर पूछे जाएंगे इस वज़त से यहां पर हमने सामिल किया है और इसी चिट का जिक्र यहां पर हमने आगे किया है कि पटना की रहने वाले किरती सिंग या फिर किरती राज सिंग बिहार की पहली बेटी है जिन्होंने पहली बार में पावर लिप्टिंग प्रतियुकता में 6 गोल्ड मैडल चीता है तो इस लिहाच से ये प्रश्न बहुत important है अलाकि जो भी important प्रश्न होते हैं बिहार राष्ट अंतराष्ट ये तीनो घटना से समन्दे तो वैसे ही प्रश्नों का संग्रा यहां पर किया जाता है अब यहाँ पर हमारा इसी में दूसरा प्रशने की हाली में दिसंबर 2022 में 29 बिहार राज्य बॉल बैडवेंटन प्रतियुक्ता का आजन निम्न में से कहां किया गया है important प्रशन है इस प्रशनी का हमारा right answer होगा option number A यानि कभी हाली में इसका आजन वैसाली में किया गया है और यहाँ पर आपको इससे प्रशनी की बारे में विश्तरित जानकारी दे दो इसमें हमारा पहला point है कि 29 बिहार राज्य बॉल बैडवेंटन प्रतियुक्ता का जो आजन है यह वैसाली में किया गया नोट कीजेगा यह इसका 29 संस्क्रन था जो कि भी हाली में वैसाली में आज़ित वा था और इससे प्रतियुक्ता के final मुकाबले की बात करना तो इससे प्रतियुक्ता का जो final मुकाबला है यह चछपरा और वैसाली के बेच खियला गया इसी चीज़ को यहाँ पर लिखा गया कि इसे प्रत्युक्ता के फैनल मुकाबले में छपरा कोहराकर वैसाली जीला की महला टीम चेंपियन बनी है यहाँ से नोट करना है आपको शादसा तुमारा अगला पॉइंट यहाँ पर लिया है कि विज़ता और उप विज़ता दोनों टीमों को इसराइल मनसूरी द्वारा ट्रॉफी प्रदान क्या गया अब यहाँ पर सवाल उड़ता है कि इसराइल मनसूरी कौन है हलाकि इसकी complete जनकारी हमने आपको दिया था आप यहाँ पर देखेंगे कि बिहार शर्कार के विभाग और मनतरियों की कुछ जो important है वो सूची यहाँ पर हमने सामिल क्या है जैसे कि वरतमान में बिहार के सूचना और प्रॉद्ट की मनतरी है इसराइल मनसूरी इसी सीच का यहाँ पर जी करवा था कि इसराइल मनसूरी द्वारा यह विजटा और उप विजटा यानि कि वैसाली विजटा रहा और छप्रा उप विजटा रहा तो दोनों टीमा को यहाँ पर ट्रॉद्ट की मनतरी इसराइल मनसूरी के द्वारा हमारा अगला है वरतमान में बिहार के उद्योग मंत्री है समेर कुमार महासेट हलाकि इन से पहले बिहार के उद्योग मंत्री थे शय्यद शहनवाज हुसेन नेक्षे सिक्षा मंत्री तो स्री चंदर शेकर अभी हाली में या फिर वरत्मान में बिहार के सिक्षा मंत्री है नेक्षे भवन निर्बान मंत्री यह है असोक चौधरी एक और यहाँ पर हमने सामिल किया है ग्रामिन विकास मंत्री जो की वर्तमान में स्री सर्वन कमार है 16 अगस्त 2022 को ध्यान रखे 16 अगस्त 2022 को जो नया मंत्री मंडल का गठन हुआ है इन से समंदित एक वीडियो हमने चैनल पर अप्लोड किया था यह फुली अपडेटेड डेटा के साथ आपको मिल जाएगा चैनल पर विजिट कीजिए यही वो वीडियो है आप वहाँ पर प्लेजिश्ट के अंतरकर जाकर इस वीडियो को देख सकते हैं और नेशुल का पीडियो फाईल आप वहां से टेलिग्राम चैनल से भी हमारे डाउनलोड कर सकते हैं टेलिग्राम से जुड़ने के लिए टेलिग्राम के सर्च उयाँ कर वार मैं आप वहाँ daylight कर बजा करें इंपॉर्टन्ट प्रश्ण है और इसका राइट आंसर होगा हमारा अप्सन नमबर बी याने की मेगाले में अभी हाल ही में इसका आयजन किया गया है हलाकि इसे सरिंखला के जितने भी वीडियो यहां पर आप देख रहे हैं सभी में बिहार राष्टे अंतराष्टे तीनो घटनाओं का संग्र होता और सभी प्रश्ण चुनिंदे होते हैं इसलिए मैं आपको बार बार बलता हूँ कि सारे प्रश्णों को पूरे वीडियो का आपको दियान पूरो देखना है तब ही जाके आपको फायदा होगा क्योंकि बहुत सारी चीज़े ऐसी होती है जो एक दूसरे से कनेक्टेट होती है अब यहाँ पर हम इस प्रश्ण के एक्स्प्लानेशन की बात करें तो भारत और कजाकिस्तान संजुक्ते सेन प्रसिक्षन अभ्यास से काजिन्द का काजन्द 2022 का जो संस्क्रण ये चठा संस्क्रण है ये हाली में मेगाले की उम्रोई में आजित किया गया है ये यहाँ से आपको दिहान रखना है भारत और कजाकिस्तान के बीच ये जो संजुक्ते सेन प्रसिक्षन अभ्यास आजित होता है ये इसका चठा संस्क्रण है ज अभ्यास की तो यह एक वार्षी के प्रस्रिक्शन अभ्यास है जिसे कि 2016 से प्रतियक वर्ष आजित किया जाता है हमारा यहाँ पर अगला फॉइंट है 2016 में प्रबल दोस्ति के रुप में इसकी सुरवात हुई थी जिसे कि 2018 में इस अभ्यास का नाम में परिवर्तन करते सारे बातें एक्जाम में पूछे जा सकते हैं नेक्स्ट यहाँ पर कजाकिस्तान से सिर्मंदित हमने एक एक्स्ट्रा फैक्ट को सामिल किया है कि कजाकिस्तान ने देश की राजधानी अस्ताना को नूर सुल्तान में बदला था या फिर जो कजाकिस्तान की जो राजधानी استانہ है इसे नूर सुल्टान के नाम में बतला था कुछ समय पहले लेकिन हाले में कुछ में पहले आपको दिहान रखने है इसका पुलन नूर सुल्टान से अस्ताना किया गया है ये बहुँ ज़ना खबरों में भी रहा था मैंने इसकी complete जैंकरी आपको इसी सरिंकला के अंतरगर दिया था नोट कीज़ेगा अस्ताना से नूर सुल्तान इसका नाम किया गया लेकिन फिर से नूर सुल्तान से इसका नाम अस्ताना कर दिया गया चलिए अब यहां पर हम चलेंगे अगले चौथे प्रश्ण पे यह प्रश्णी की दिसंबर 2022 में जारी हुरून ग्लोबल 500 सूची में भारत की रैंक निम्न में से क्या है तो देखे ऐसे प्रश्णी जो होते हैं यह बहुत बहुत इंपोर्टन होते हैं इस प्रश्णी का जो हमारा राइट आंसर होगा यह हो जागा हमारा अफसर नमबर सी यानि की भारत इसमें पांचमें अस्थान पर है 2022 में इस सूची में और यहां पर हम इसके एक्स्पानेशन की बात करें तो आपको ध्यान दखना है कि हाली में हुरून रिसर्च इंस्थान ने विष्ट की 500 सबसे मुल्यवान गैर राजन यंतरित कंपनियों की आंकरन की सूची जारे की है और इस सूची में भारत नवे अस्थान से अब पांचमें अस्थान पर पहुँच गया है पेशला जो रिपोर्ट आया था उस अधार पर हम बात करें तो भारत नवे अस्थान पर था लेकिन नविन्दम रिपोर्ट जो दिसम्बर 2022 में जारे भी है हुरून रिसर्च इंस्थूट के द्वारा तो इसके अधार पर भारत अब पांचमें अस्थान पर है और इसे सूची में भारत की कमपनियों के बात करें तो इसे सूची में इसे रिपोर्ट की अधार पर भारत की 20 कमपनिया सामिल है जो कि भारत की सबसे मुल्यवान जो 20 कमपनिया इसे सामिल किया गया है और इसे सूची में भारत की दिरिष्टिकों देखें पहले अस्थान पर कौन है तो आपको ध्यान रखना है कि 202 बिलियन अमेरिकी डॉलर के साथ Reliance Industries पहले अस्थान पर है जबकि हम बात करें 149 बिलियन अमेरिकी डॉलर के साथ टाटा कलसंटेर्सी सर्विसेज दोसरे अस्थान पर है तो इसलिए यहाँ पर लिखा गया है कि Reliance Industries और टाटा कलसंटेर्सी सर्विसेज करबसा भारत की पहली वा दूसरी मुल्यवान कमपनी है यह यहाँ से ध्यान रखेगा अवरल हम बात करें Reliance Industries की तो पूरे विश्टी की जो 500 सबसे मुल्यवान कमपनियों की सूची जारी हुई है इसमें Reliance Industries को 34 अस्थान मिला है यानि कि विश्टी में जो इसका अस्थान है 34 है भारत की दृष्टी कौन से लखेगा तो यह पहले अस्थान पर है इसमें हमारा अगला पॉइंट है कि इस सूची में 260 कमपनियों के साथ अमेरिका सिर्ष और दूसरे अस्थान पर चीन 35 कमपनिया है यानि कि चीन की 35 कमपनिया है यानि कि आपको यहां से ध्यान रखना है पहले अस्थान पर इस सूची के अनुशार अमेरिका है जिसकी 260 कमपनिया इस सूची में सामिल है वहें पर दूसरे अस्थान पर चीन है जिसकी 35 कमपनिया यानि कि इस सूची में सामिल है जबकि भारत की दरिश्टिकों से भी हमने बात किया कि 20 कंपनियों के साथ भारत इस सूची में 5 में अस्थान पर है और हम बात करें पहले अस्थान पर कौन सी कंपनी है तो अमेरिका इस्तित एपल हुरुन गुलोबल 500 सूची में एस सिरस रैंक वाली कंपनी है आपको ध्यान एकने Apple जो है ये पहले अस्थान पर है उसके बाद आपको ध्यान एकने Microsoft, Alphabet, Amazon और Tesla आदी इसमें मतलब करमसो इसके बाद है Alphabet की बात करें तो Google की जो Parent Company है ये Alphabet है वरतमान समय की बात करें Google के जितनी भी शिवाय उपलब्द है ये सभी की जो Parent Company है ये Alphabet ही है यानि की मूल कंपनी Alphabet है अब यहाँ पर हमारा अगला होगा पांचवा प्रश्ण ये प्रश्ण की निमलेकित में से कहा हाल ही में इंडिया Global Forum आजित क्या गया है इस प्रश्ण का हमारा Right Answer होगा अभी हाल ही में इसका आजिन क्या गया है दुबई में दुबई संद्युक्त अरब अमिरात में संद्युक्त अरब अमिरात का ही एक शारह है दुबई यहीं पर इसका आजिन हुआ है इस से प्रश्ण के हम Explanation की बात करें तो इसमें हमारा पहला पॉइंटे की हाल ही में 13 से 15 दिसंबर 2022 को दुबई में इंडिया Global Forum का आजिन किया गया और आपको ध्यान रखना है कि जिसमें भारत की तरफ से केंद्रे Electronics और सूचन प्रदुक की राज्यमंत्री राजिव चंद्रशेखर ने भाग लिया था नोट कीजेगा इसका आज़न तिथी क्या है और ये कहां पर आजित हुआ था और शासत इसका थीम क्या है तो थीम की बात करें कि इसकी विसाय की बात करें तो भारते तकनिक और नवाचार प्रतिभा का वैश्वी करन ये इसका 2022 का निरधारी थीम है हम बात करें यहाँ पर अगले पॉइंट में दुबई से समझेद एक्स्टा फैक्ट की तो सितंबर 2022 में हम्योपैथी के गौरव के लिए विश्व स्वास्त सीकर शमिलन का पहला संस्क्रण दुबई में आजित किया गया था और दुबई स्वास्त अरब अमिरात के बारे में एक इंपॉर्टन जानगारी यहाँ पर यह है कि विश्व की सबसे उंची इमारत बुर्ज खलेफा दुबई शनुक्त अरब अमिरात में ही इस्तित है और इसकी जो उंचाई है यह 828 मीटर है और इसमें कुल मिलाकर 160 फ्लोर है यह भी यहाँ से ध्यान रखना आपको निक्ष्ट हमारा च्छाठा प्रशने के निवलेखित में से किस सहर में G20 के विकास कारी शमू की पहली बैठक आजित की गई है तो भी हाली में G20 के विकास कारी शमू की पहली बैठक मुंबई में आजित हुआ ऐसे में ध्यान रखे आपसन नमर बी इससे प्रशन का मुंबई महाराश्टर हमारा अगला पॉइंट है कि यह तीन दिवस्य विकास कारिशमू की बैटक थी आपको ध्यान रखना है यह तीन दिवस्य का सकती प्रगार की आजन था हमारा यहाँ पर अगला पॉइंट है इसका उद्देश्वे विकास सिल देशों को खाद दे कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट की जंगारी हमने सामिल किया है कि हाली में एक दिसंबर 2022 को अगले एक वर्ष के लिए भारत ने इंडोनेसिया से जी ट्वेंटी की अद्धश्टा गरहन किया है साथ सल आपको ये भी दानक रहा है राजिस्थान के उदैपूर में अभी हाली मे 4-7 दिसंबर 2022 तक भारत की पहली जी ट्वेंटी सेरपा बाठक आजित की गई है ये भी important है अभी हाली में जो जी ट्वेंटी का सिखर सिमिलन आजित वा था ये इंडिनेशिया के बाली में आजित वा था और यहीं पर इंडिनेशिया के जो राष्टर पती है उनके दोरा भारात को अगले एक वर्ष के लिए यह पूरे के पूरे 2023 के लिए यह जी 20 की अध्यक्षिता सौंपी गई है एकजाम बन सकते हैं कि भारत में जो जी 20 की अध्यक्षता ग्रहन की है यह किसे देश से सदस्ता ग्रहन की या फिर अध्यक्षता ग्रहन की है नोट किज़ेगा इंडोनेशिया से अब यहाँ पर हमारा अगला होगा साथवा प्रशन यह प्रशन भी important है हलाकि इसकी जानकारी हमने पहले भी आपको दिया था यह प्रशन की किसे देश ने भविष्ट की पीडियों के लिए शिग्रेट पर परतिवंद लगाने वाला कानून पारित किया था जब यह चरजा में थी जब यह खबरों में थी तब हमने इसकी जानकारी आपको दिया था लेकिन अब यह कानून पारित हो गया है तो ऐसे में ध्यान रहेगा आइ थिंग आपको इसका आंसर पता होगा इसका आंसर है न्यूजिलेंड यहने कि अप्सन नमर ए यहाँ पर इससे परशनी का राइट आंसर हो जाएगा अब यहाँ पर आपको इसकी कम्प्लीट जानकारी दियान में रेकना है जैसे कि न्यूजिलेंड ने युवाओं को जीवन में कभी भी सिग्रेट खरेदने पर परतिबंद लगाने की योजना बनाई है और इसके तरह आपको दियान रेकना है कि यह तमबाकू उद्योग की दुनिया में अब तक की सबसे कठीन कारवाही में से एक है न्यूजिलेंड सरकार का ऐसा करने का पीछे का उद्देश यह है कि देश में सिग्रेट को या फिर धुमरपान को पूरी तरह से परतिबंदित करना है ऐसे में कुछ सी कंडिसन है जो कि आप यहां से ध्यान रिखेंगे इस नियम के अनशार 2009 के बाद पैदा हुए कोई भी वेक्ति अपने जीवन काल में सिग्रेट या फिर तंबाकू उतपाद नहीं खरीद पाएगा इस कानून में यह सारी बातों का जिक्र किया गया है हलाकि आपको यह भी ध्यान रखना है कि नियुजिलेंट का लक्ष धुम्रपान को पूरी तरीके से शमापत कर 2027 से धुम्रपान मुक्त पीड़ी का निर्बान करना है जिस दिसामे भी हाली में यह कानून पारित किया गया है यह ध्यान रखना आपको 2009 के बाद जो भी पैदा लिये है नियुजिलेंट में वो जीवन में कभी भी सिग्रेट या फिर तंबाकू उत्वाद जितनी भी होते हैं वो कभी भी नहीं खरीद पाएंगे हमारे यह अगला पॉइंट नियुजिलेंट के बारे में है नियुजिलेंट की रायदानी है वालिंटन और यहां की मुद्रा है नियुजिलेंड डॉलर इस धिंग आपके लिए प्रशनी इंपोर्टेंट होंगी खतार टीसरे बार से पहले अस्तान पर हैं तू ऐसे में दिहान रहे उ्निसमें संस्क्रंड में जो अंतराष्ड्य hy जूनियर साइंसali अलम्पियाड 2022 का आजन किया गया और इसे प्रत्युक्ता का जो आजन था ये आपको दिहान रखना ये इसका 19 संस्क्रन था और हमने आपर आगे लिखा कि जिसमें भारत ने छे स्वर्ण पदक जीत करशिर से अस्थान हासे लिए नोट किजेगा इसे जुनियर साइंस अलम् किया है और इसके साथ ही भारत पदक तालिका में सिर्स अस्थान पर रहा है बरकरार हमने बरकरार सब्द का परियोग इसलिए क्या है क्योंकि यहां पर आप देख सकते हैं इस वाले पॉइंट में कि यह लगातार तीसरा वर्स है और कुल मिलाकर चौथा वर्स है जब भार पदक विजिताओं में अरित्र मलहोत्रा राजदीप मिस्रा अवनीस बंसल बासु विजे देवेश पंकच बन प्रिता मजी यह सभी जो है यह भारत के छे स्वण पदक विजिता हैं जिनोंने यहां पर कॉलंबिया के बगोटा में आजित 19 अंतराश्ट जूनियर साइन्स अलंपियाड में स्वण पदक अपने नाम किया है हलाकि इस प्रतियुक्ता का आज़न या फिर इस संस्क्रन का जो आज़न था यह मूल रोप से की भी युक्रेन में आजित होने बाला था लेकिन आपको दिहान रखना है किसी अभी हाल ही में यह कोलंबिया की बोगोटा मे अज़ित किया गया था अब यहाँ पर हम आगे बढ़ेंगे और आपको जानकर देदों चितने भी छातर घर बठे रहकर बीपेसी एक्जाम की तयारे में लगे हैं जो 68 बीपेसी एक्जाम प्रस्तावित है सबसे पहले यह डेट याद रखिए 12 फरवरी 2023 को यह है टोटल जो टेस्ट है यह आपको द्याने का है 12 टेस्ट है और इसके अंतरगत जो भी टेस्ट आपके छूट चुके हैं वो सभी आपको एप्लिकेशन पर मिल जाएगा प्ले स्टोर से बीपेसी मेंगर एप डाउनलोट केज़े वहाँ पर यह तमाम टेस्टर स्रीज को आप जोइन कर पाएंगे जो कि ऑनलाइन माद्यम है जो आपकी तैयारी का सही तरह के से आंकलन करेगा इससे टेस्टर स्रीज वाले कोर्स में तमाम मेटरियल उपलब्द कराए गये हैं चुके आप यहाँ पर देख शकते हैं और आपको जानकर देदू यही सारे मेटरियल इस में 20 संस्क्रण का 20 संस्क्रण का इंटरनेशनल माउंटेन फिल्म फेस्टिवल का आजन कहां किया गया यानि कि सीधे सी आप ध्यान लखे प्रशन पूशा गया कि 20 वा इंटरनेशनल माउंटेन फिल्म फेस्टिवल का आजन कहां किया गया इस प्रशन का हमारा राइट answer होगा इसका आजन अभी हाल ही में नेपाल की रैधाने काट मांडू में किया गया इसी जिसको यहाँ पर हमने explanation में लिखा है कि हाल ही में 8 से 12 दिसंबर 2022 तक काट मांडू International Mountain Film Festival के 20 संस्क्रण का जो आजन है यह काट मांडू नेपाल में आजन किया गया नेपाल के रैधाने काट मांडू यहीं पर इसका आजन किया गया और यह इसका 20 संस्क्रण था शातिसाथ बिहार के दृष्टिकों से हम यहाँ पर एक जानकारी अगर आपके साथ साजा करें हला कि हमने आपको इसकी जानकारी दिया था लेकिन यहाँ पर explanation में हमने कुछ extra fact भी सामिल किया है जिसके अधार पर यहाँ पर point लिखा गया कि Asian Under 19 Rugby Championship का जो आजन है यह काट मांडू नेपाल में हाल ही में किया गया था और आपको दियान रखना है इसके लिए बिहार के अर्मान आलंग को टीम का कैप्टन चुना गया था हाला कि आपको इस बात का दियान रखना है कि बालक और बालिका वर्ग में कुल बिलाके चार-चार खिराडियों का चैन किया गया था इसी सी को यहां पर लिखा गया कि बिहार से भारते पुरुष वर्ग में यानि कि अंडर 19 रगभी जो चैंपियंशिप एजित वाइस के लिए चार बालक और बालिका वर्ग में भी चार बालिका का चैन किया गया था अलाकि हम यहां पर इसे प्रतियोकता की बात करें तो हमने पुएंट लिखा है आपको दिहान रखना है कि इसे प्रतियोकता में भारत ने रजट पदख अपने नाम क्या तो भारत इस प्रतियोकता में गोल्ड मेडल नहीं जितपाई सिल्वर से ही संतुष्ट करना पड़ा नेक्स नमारा यहाँ पर दसवा प्रशने की हाली में फीना विश्वे तरह की चेंपिंपेंशिप 2022 का आजन कहां क्या गया है अब यह हाली में इसका आजन क्या गया और अस्ट्रेलिया में आप्सन नमर ए इस प्रशनी का राइट आंसर होगा इसका आजन ती थी की बात करें तो इसका जो आजन है यह 13 दिसंबर से 18 दिसंबर 2022 के बीच मेलवर्ण अस्ट्रेलिया में इसका आजन क्या गया यह इसका सोलवा संसकन था सोलवी फीना विश्वे तरह की चेंपिंशिप 2022 का समय लगा कर राश्टर रिकॉर्ड भी बनाया हलाकि आपको दिहान रखना है इसमें एक चंकर ये भी लिखा गया है कि इसमें ये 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 लिखा गया है हमारा अगला 11 प्रशने की राश्टर उर्जा संड़क्शन प्रश्कार 2022 का जो बंच == आपको दिहान रखना है कि राश्टर उर्जा संड़क्शन प्रशन 2022 का जो आज है ये राज़्दानी दिल्ली के विज्ञान-भवन प्रश्र में इसका आजन क्या गया और इसमें राजलय नामित एजन्शीन में प्रथम प्रशकार करनाटिका Renewable Energy Development Limited को प्राप्त हुआ एक्जाम में ये प्रशने पूछे जा सकते हैं हला कि आपको यहाँ पर इस बात का भी ध्यान रखना है कि भारतिय रेलवे ने या फिर रेल विभाग ने कुल मिलाके नौ पुरशकार जीते हैं इनमें से आपको यहाँ पर पहला और दोसरा का जानकारी हमने आपके साथ साधा किया है तो रेलवे विभाग को जो नौ पुरशकार मिला है इनमें पहले अस्थान पर काची गुड़ा रेलवे स्टेसन जो की तेलांगाना गया है और वहीं पर गुंतिकल रेलवे स्टेसन जो की आउंध प्रदेस का हलाकि बिहार का आपको दिहान लगना बिहार का एक भी रेलवे स्टेसन इसमें सामिल नहीं था तो इसलिए यहां पर हमने इस चीज़ का और चिकर नहीं किया हमारा अगला 12 प्रशन की निवलेखित में से किस देश ने हाली में महला नेशनल होकी टुनामेंट का आज़न किया गया है इसलिए को यहां पर लिखा गया है कि महला नेशनल होकी ट्रामेंट का जो आईजन है यह 11 दिसंबर 2022 को इस्पेन के वारंशिया में आईजित किया गया है और आपको यहाँ पर यह भी ध्यान एकना है जो आईजन ती थी है यह 11 से 17 दिसंबर 2022 है और इसमें कुल 8 टीमें भाग लिए है आपको दिहान रखने इस से जरूर जोएन कर लिजेगा अब यहाँ पर माचके हैं आज की इस वीडियो के प्रश्ण पर यह प्रश्ण की निवलेखित में से किस देशने हाल ही में महलाओं के हस्ताक्षर वाला पहला बैंक नोट जहापा है समधित सारे जानकारी हमने आपको दिया था बताई इस प वीडियो में तहीं मिलेंगे नेक्षे वीडियो में तो तक रिए धन्वाद जह हैंता